Coming up, brother in the cash game. Coming up, brother in the cash game.
हे गाइस तो आज हम एक लैपटॉप की बात करेंगे जिसका नाम है Asus Zephyrus G14। भले ही एक साल से ऊपर हो गया इस लैपटॉप को, लेकिन अभी भी large number of audience interested है इस लैपटॉप में, क्योंकि अपनी तरह का इकलौता लैपटॉप है ये इंडिया में। वैसे तो हम इसको thin and light gaming laptop बोलते हैं, लेकिन परफॉर्मेंस लैपटॉप या क्रिएटिव लैपटॉप भी इसके दूसरे नाम है। सबसे पहली बात, ये लैपटॉप बहुत ही कॉम्पैक्ट है और ये तो आपको देखते ही लग गया होगा और इसको आप आगे कंफर्म कर सकते हो डायमेंशन, वेट और थिकनेस से। बना भी ये लैपटॉप पूरा मेटल से है तो बिल्ड क्वालिटी इस लैपटॉप की एक्सीलेंट है। वैसे मैंने देखा है कि अक्सर फोर्टीन इंच के लैपटॉप बहुत ही डेंस होते हैं, इसलिए बिल्ड क्वालिटी वाइज तो आउटकम अच्छा ही निकलता है। सरफेस फिनिश भी इस लैपटॉप की बहुत ही यूनिक है। यूनिक इन द सेंस एक सॉफ्ट हार्ड फीलिंग है इसमें और सरफेस पर लाइट डिफ्यूजन भी बहुत ओपी है। हिंजेस की बात करें तो उसका टेंशन बिल्कुल ऑप्टिमाइज्ड है और जो हिंज का डिजाइन है वो नया नहीं है, लेकिन लैपटॉप को एयर ब्रीथिंग में हेल्प करता है। कुल मिला के अगर इस लैपटॉप को बिल्ड वाइज जज करना हुआ तो ये laptop nine out of ten score करेगा। ओके, जिस वेरिएंट को आज मैं रिव्यू कर रहा हूँ उसमें एनिमे मैट्रिक्स डिस्प्ले तो नहीं है, लेकिन कुछ ऐसे हाई एंड मॉडल भी आते हैं जिनमें ये है। वैसे आरओजी तो इसको ऐसे पुश करता है कि कुछ एवोल्यूशन कर दिया है लैपटॉप में, लेकिन मेरे लिए ये बस एक मॉडर्न डस्ट कलेक्टर है और कुछ नहीं, क्योंकि इसका प्रैक्टिकल लाइफ में कोई यूज नहीं है। एक अच्छी बात है इस लैपटॉप में कि इसमें आरजीबी का कोई सीन नहीं है, इवन कीबोर्ड के बैकलाइट में भी आरजीबी नहीं है। हाँ, इस लैपटॉप में इधर उधर गेमिंग इंस्पायर्ड डिजाइन जरूर है, लेकिन वो इसके एस्थेटिक को रुइन नहीं करता। और हाँ, ये लैपटॉप दो कलर्स में आता है, एक तो मूनलाइट व्हाइट और एक एक्लिप्स ग्रे। तो अभी मेरे पास इस लैपटॉप के दो यूनिट हैं, दोनों में सीपीयू सेम है लेकिन उनकी जनरेशन अलग अलग है। साथ ही इन दोनों लैपटॉप में जीपीयू GTX 1650 है। थ्योरेटिकल बेंचमार्क में मैंने सिनेबेंच आर ट्वेंटी और आर ट्वेंटी थ्री को रन किया और इन दोनों के बीच में कितना गैप है वो आप देख सकते हो। एक और काम की बात यह है कि इस लैपटॉप में सिंगल एट जीबी की रैम आती है, तो मैं चाहूंगा कि इस लैपटॉप की रैम को तो आप अपग्रेड कर लेना और आप जब भी ऐसा करोगे परफॉर्मेंस में अप्रॉक्स फोर्टी परसेंट का जंप फील करोगे। ओके, तो जैसा कि आपने स्पेक्स में देखा कि जीपीयू GTX 1650 है, तो ये जीपीयू RTX 3050 से अप्रॉक्स 27% स्लो है। चलो बेंचमार्क को भूल जाओ, एक्चुअल गेमिंग में भी फर्क इतना ही निकल के आता है। ओके, तो टाइटल लाइक वैलोरेंट और GTA 5 में इतने तो फ्रेम रेट मिलते हैं कि आप इन गेम्स को एंजॉय कर सकते हो, लेकिन रिकॉर्डिंग और स्ट्रीमिंग के टाइम थोड़ा स्टटर फील होता है। ट्रिपल ए टाइटल्स यहाँ पर आप खेल तो सकते हो, लेकिन आपको ग्राफिक सेटिंग लो पर ही रखनी होगी। तो अब थोड़ा सीरियस हो जाते हैं और बात करते हैं प्रोडक्टिविटी की। तो देखो, प्रोडक्शन वर्कलोड में जितने भी सॉफ्टवेयर आते हैं वो सब आपको ऑप्शन देते हैं कि सीपीयू पर लोड डालना है या जीपीयू पर। एग्जाम्पल के लिए अगर आप ब्लेंडर में 1650 के बेस पर रेंडरिंग करते हो तो वो Ryzen 7 से अप्रॉक्स 30% फास्ट होगा। ऐसा सिर्फ लैपटॉप में नहीं होता, पीसी में भी सेम सीन देखने को मिलता है। कुल मिला के वो दिन गए जब प्रोडक्शन वर्कलोड में अकेले सीपीयू से काम चल जाता था। आजकल अगर आप कोई भी लैपटॉप लेते हो तो उसमें डेडिकेटेड जीपीयू का होना बहुत जरूरी है। हाँ, तो आगे चलते हैं और बात करते हैं स्क्रीन की। तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक तो टू के वन ट्वेंटी हर्ट्ज और एक ten eighty P one forty four hertz. वैसे तो दोनों ही स्क्रीन को पेंटोन सर्टिफाइड बताया है, लेकिन एक में D C I P three की कवरेज थोड़ी कम है, तो अगर आप एच डी आर कंटेंट को टारगेट कर रहे हो तो D C I P three की वैल्यू पे ध्यान देना। दूसरे एरियाज जैसे कि ब्राइटनेस और कॉन्ट्रास्ट रेशियो, वहाँ पर ये दोनों स्क्रीन एकदम परफेक्ट है। ओके, एक बात और, जी टी एक्स सिक्सटीन फिफ्टी को टू के स्क्रीन के साथ पेयर करना मुझे कुछ ठीक नहीं लगता, इससे बहुत ही अननेसेसरी लोड आता है जीपीयू पर। हाँ तो अब अंदर की बात करते हैं। इस लैपटॉप में टोटल पाँच हीट पाइप है और चार हॉट एयर के आउटलेट हैं। अपग्रेड ऑप्शन में हमारे पास सिंगल एसएसडी का स्लॉट है और सिंगल ही रैम का स्लॉट है, क्योंकि जो भी वेरिएंट आप खरीदते हो उसमें जो आपको रैम मिलती है वो उसके मदरबोर्ड पे फिक्स हो रखी है। ओके, थर्मल में तो एक प्रॉपर गेमिंग लैपटॉप भी स्ट्रगल करता है, तो ये कॉम्पैक्ट लैपटॉप आखिर क्या ही करेगा। ऐसे में थर्मल्स को मैंने तीन तरीके से टेस्ट किया और यहाँ पर आप देख सकते हो कि सीपीयू जीपीयू कंबाइंड लोड में ये लैपटॉप बहुत ही स्ट्रगल करता है, लेकिन अगर आप फैंस को मैक्सिमम स्पीड पर कर देते हो तो टेम्परेचर काफी हद तक कंट्रोल में आ जाते हैं। तो आखिर में टेम्परेचर तो कंट्रोल में आ जाते हैं, लेकिन फैन नॉइस लैपटॉप की बहुत इंक्रीज हो जाती है। हाँ तो अब इस लैपटॉप को लेके तीन पॉइंट हो रहे हैं। एक तो ये कि स्पीकर्स इस लैपटॉप के बहुत ही कमाल के हैं। हाँ, मैकबुक जितने अच्छे नहीं है, लेकिन किसी भी विंडोज लैपटॉप को आसानी से बीट कर देंगे। सेकंड पॉइंट ये कि पोर्ट वाइज लैपटॉप बहुत ही रिच है, साथ ही Type-C charging भी सपोर्ट करता है, जो कि ट्रैवलिंग में बहुत काम आता है। तीसरा पॉइंट ये कि इस लैपटॉप में 76 वाट आवर की बैटरी है, जो कि आपको छह से सात घंटे का बैकअप दे देती है। ओके, तो इस पूरे वीडियो को एक साथ समराइज करें तो इस लैपटॉप की स्ट्रेंथ और वीकनेस दोनों आपके सामने है। आखिर में इतना सब कुछ देखने और सुनने के बाद ये लैपटॉप आपको पसंद तो आ जाएगा, लेकिन आपको एक्सपेंसिव लगेगा। साथ ही WEBCAM भी नहीं है इस लैपटॉप में, जो कि बहुत ही बुरी बात है। वैसे ये सच है कि जब मार्केट में आर टी एक्स ट्वेंटी फिफ्टी और थर्टी फिफ्टी के लैपटॉप आ चुके हैं तो जी टी एक्स सिक्सटीन फिफ्टी को लेना थोड़ा रिग्रेट वाली फीलिंग देता है। कुल मिला के अगर कोई रिकॉर्ड ब्रेकिंग डील आई ना तो ही इस लैपटॉप को लेना, नॉर्मल दिनों में तो मत ही लेना। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, थोड़ा शेयर कर देना और मैं मिलता हूँ फिर आपसे अगली वीडियो में।